हेलो दोस्तों, यदि आप प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स यूट्यूब चैनल पर देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुंच जाएंगे। जहां प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन्हें क्रम से देखें ताकि आपको हर चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और आप नए हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ आपको मिलते रहें और आप इंग्लिश सीखते रहें।
आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। डेली इंग्लिश प्रैक्टिस का लेसन नंबर फाइव है। इन लेसन में हम बिल्कुल बेसिक से स्पोकन में यूज़ होने वाले छोटे छोटे सेंटेंस की प्रैक्टिस करते हैं। लेसन नंबर फोर में इसी तरीके के छोटे छोटे सेंटेंस है, जिसका कि हम बड़े सेंटेंस में यूज़ करते हैं। जब हम बड़े सेंटेंस बोलते हैं तो इसमें इन छोटे छोटे सेंटेंस का यूज़ करते हैं और हम सामान्य बोलचाल में भी इन सेंटेंसों का प्रयोग करते हैं। तो इस लेसन सीरीज़ में हम बिल्कुल बेसिक से स्पोकन इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो पिछले वीडियो देखें प्लेलिस्ट में जाकर। तो आइए लेसन फोर का जो बच्चा वाला पार्ट है वो हम इस लेसन फाइव में देखेंगे। तो सबसे पहले है हमारा अगेंस्ट। अगेंस्ट का यूज़ करते हैं हम के विरुद्ध के अर्थों में, जैसे कि तुम्हारे खिलाफ, अगेंस्ट यू, तुम्हारे खिलाफ। क्लियर? तो इस प्रकार से हम एक एक करके वर्ड्स देखेंगे और अच्छा होगा कि आप भी मेरे साथ प्रैक्टिस करें तो आपकी भी समझ में भी आ जाएगा और प्रैक्टिस भी हो जाएगी, आपका टाइम भी यूटिलाइज हो जाएगा, सीखना भी और प्रैक्टिस भी। ये पार्टी के नियम के खिलाफ है। क्या कहेंगे हम? ये पार्टी के नियम के खिलाफ है, अगेंस्ट पार्टी रूल। भ्रष्टाचार के खिलाफ, अगेंस्ट करप्शन। गरीबी के खिलाफ, अगेंस्ट पॉवर्टी।
अब नेक्स्ट है बिटवीन। बिटवीन का अर्थ होता है के बीच में। जब किसी दो चीज़ों के बीच में हम बात करते हैं, किसी दो बिंदुओं के बीच में, तब हम बिटवीन का यूज़ करते हैं और जिसका अर्थ होता है के बीच के में, के अर्थों में। जैसे यदि हम कहना चाहते हैं बॉम्बे टू गोवा, मतलब बॉम्बे से गोवा के बीच में, बिटवीन बॉम्बे टू गोवा। तुम्हारे और मेरे बीच में, बिटवीन यू एंड मी। 10 से 20% के बीच में, बिटवीन 10 टू 20%। सुबह 10 से 5 बजे के बीच में, बिटवीन 10 AM to 5 PM। अब नेक्स्ट है ईच। ईच का अर्थ होता है प्रत्येक। प्रत्येक के अर्थों में हम ईच का यूज करते हैं। जैसे प्रत्येक प्रश्न, ईच क्वेश्चन। प्रत्येक बॉक्स, ईच बॉक्स। प्रत्येक घर, ईच होम। प्रत्येक शब्द, ईच वर्ड। अब है ईच अदर। तो पहले कुछ हम वर्ड बोलेंगे, फिर उसके बाद ईच अदर बोलेंगे। और ईच अदर का अर्थ होता है एक दूसरे से या एक दूसरे के। जैसे कि एक दूसरे की मदद, हेल्प ईच अदर। जैसे एक सेंटेंस बोलेंगे हम हेल्प ईच अदर से, तो हम कह सकते हैं वी हेल्प ईच अदर, हम एक दूसरे की मदद करते हैं। वे एक दूसरे की मदद करते हैं, दे हेल्प ईच अदर। इस प्रकार से इन छोटे छोटे सेंटेंस का यूज़ हम करते हैं। या फिर हम सिंपली बोलचाल में कह सकते हैं किसी को डायरेक्ट हेल्प ईच अदर, एक दूसरे की मदद करूं, कहने का ये सेंस होगा। तो इस प्रकार इनका सिंगल रूप भी यूज़ कर सकता है और बड़े सेंटेंस को बनाने में, बोलने में भी हम इनका यूज़ कर सकते हैं। एक दूसरे से पसंद करते हैं, लाइक ईच अदर। एक दूसरे की नफरत करते हैं, हेट ईच अदर।
एक दूसरे के साथ बांटते हैं, शेयर ईच अदर, या फिर कहेंगे कि शेयर ईच अदर मीन्स एक दूसरे के साथ बांटें। अब है एवरी। एवरी का अर्थ होगा प्रत्येक या सभी, या यहाँ पे प्रत्येक या हर एक। जैसे एवरी, एवरी मैन, प्रत्येक आदमी, प्रत्येक बच्चा, एवरी चाइल्ड, प्रत्येक शुक्रवार, एवरी फ्राइडे। जैसे I go to temple every Friday, मैं रोज फ्राई मतलब प्रत्येक शुक्रवार को मंदिर जाता हूँ। प्रत्येक लड़का, एवरी बॉय। अब है इनफ। इनफ का अर्थ होगा काफ़ी या पर्याप्त। जैसे कि पर्याप्त पैसे, इनफ मनी। पर्याप्त टाइम, इनफ टाइम। पर्याप्त पेट्रोल, इनफ पेट्रोल। पर्याप्त फूड या पर्याप्त खाना, इनफ फूड। अब इनफ का ही यूज़ मगर कुछ अलग तरीके से। पहले कोई वर्ड फिर उसके बाद इनफ। यहाँ पर भी इनफ का मतलब होगा काफ़ी या पर्याप्त। जैसे पर्याप्त गर्म है, हॉट इनफ। पर्याप्त मीठा है, स्वीट इनफ। पर्याप्त ठंडा है, कूल इनफ। पर्याप्त सूखा है, ड्राई इनफ। एक्सेप्ट मीन्स होगा को छोड़कर या के सिवा। जैसे यदि मैं कहना चाहता हूँ मुझे छोड़कर, तो हम कहेंगे एक्सेप्ट मी। उसे छोड़कर एक्सेप्ट हिम। राहुल को छोड़कर एक्सेप्ट राहुल। इस चीज को छोड़कर एक्सेप्ट दिस थिंग।
आशा करता हूँ आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, मेरे बोलने के बाद आप भी रिपीट कर रहे हैं। अब नेक्स्ट है फोर। फोर का अर्थ होगा के लिए। के लिए के अर्थों में हम फोर का यूज़ करते हैं। फॉर एवरीवन मतलब सभी के लिए। एवरीवन का अर्थ होगा सभी और फोर का अर्थ होगा के लिए। तो फॉर एवरीवन सभी के लिए। यदि हम कहते हैं तुम्हारे लिए तो कहेंगे फॉर you. आपकी मदर के लिए फॉर योर मदर. आपके लाभ के लिए फॉर बेनिफिट। अब है बिकॉज ऑफ के कारण, जैसे गर्मी के कारण बिकॉज ऑफ हीट. ठंडी के कारण बिकॉज ऑफ द कोल्ड. तुम्हारे कारण बिकॉज ऑफ यू. तुम्हारी मदद के कारण बिकॉज ऑफ योर हेल्प. अब फ्रॉम, फ्रॉम का अर्थ होगा से। फ्रॉम चाइना, चाइना से। स्कूल से फ्रॉम स्कूल। कहाँ से फ्रॉम वेयर। मार्केट से फ्रॉम मार्केट। पीछे से फ्रॉम behind. अंदर से या अंदर की तरफ से फ्रॉम इनसाइड। बाहर से फ्रॉम आउटसाइड। कमरे से फ्रॉम रूम। यहाँ से फ्रॉम हियर। अब है in front of. In front of का यूज हम करते हैं के सामनों के अर्थों में, मतलब कोई चीज़ किसी चीज़ के सामने है तब हम in front of का यूज़ करते हैं। जैसे हम कहना चाहते हैं बच्चों के सामने, in front of चिल्ड्रन। मंदिर के सामने, in front of temple. Building के सामने, in front of बिल्डिंग। मेरे सामने, in front of मी।
अब यदि हम कहना चाहते हैं पीछे या के पीछे, तब हम यूज़ करेंगे behind. Behind का यूज़ हम के पीछे के अर्थों में यूज़ करेंगे। मीन्स कि जब कोई चीज़ किसी चीज़ के पीछे है, हम ऐसा कहना चाहते हैं, तब हम behind का यूज़ करेंगे। जैसे मैं कहना चाहता हूँ कि मेरे पीछे, तब हम कहेंगे behind मी। तुम्हारे पीछे, behind you. इस योजना के पीछे, behind this plan. Truck के पीछे, behind ट्रक। अब हम देखेंगे लाइक। लाइक का अर्थ होगा के जैसा या के समान या के तरह, जैसे मूर्खों की तरह, like a fool. Clear, like a fool. Like का एक अर्थ होता है पसंद करना, क्लियर, परंतु एक अर्थ होता है के समान या के तरह या के जैसा। तो यहाँ पर हम के जैसा के समान के अर्थों में लाइक का यूज कर रहे हैं। स्वार्थियों की तरह, यदि हम कहना चाहते हैं स्वार्थियों की तरह, तो हम कहेंगे लाइक अ सेल्फिश। उसकी मदर की तरह, लाइक his mother. फूलों की तरह या फूलों जैसा, फूलों के जैसा, लाइक अ फ्लावर। फिर नेक्स्ट है a lot of. A lot of का अर्थ होगा बहुत। बहुत के सेंस में अ लॉट ऑफ का यूज हम देखेंगे। पहले लॉट ऑफ, फिर कोई वर्ड्स, जैसे बहुत समय, अ लॉट ऑफ टाइम। बहुत पैसा, अ लॉट ऑफ मनी। बहुत से लोग, अ लॉट ऑफ पीपल। बहुत discussion, a lot of discussion. अब नेक्स्ट है कोई वर्ड हम बोलते हैं, जैसे किसी का नाम या फिर कोई कॉमन नाउन जिसमें एपेस्ट्रॉफी एस लगा के एस लिखते हैं हम, और जिसका अर्थ होता है का, के, की, के। क्लियर? का, के, की अर्थों में हम इस एपेस्ट्रॉफी एस का यूज करते हैं, जिसे ग्रामर के हिसाब से केस हम कहते हैं। ठीक, जैसे हम बोलना चाहते हैं रोहन का घर, रोहन का घर, तो हम कहेंगे रोहन्स होम। तो यहाँ पर इस बीच में इस डैश और इस एस का मतलब हो गया का, रोहन सॉरी रोहित का घर, रोहित होम मीन्स रोहित का घर। तो रोहित इसका मीनिंग हुआ का और होम का घर। ठीक, इसी प्रकार से हम यदि कहना चाहते हैं कुत्ते की पूंछ, तो हम कहेंगे डॉग्स टेल। जैसे आपने फॉर्म्स में देखा होगा मदर्स नेम, फादर्स नेम, तो, तो वहाँ पर भी इसी एस का यूज़ हम करते हैं। तो यदि हम कहना चाहते हैं लड़कों की ड्रेस, तो हम कहेंगे बॉयज ड्रेस। कुछ वर्डों में हम एस के पहले के बजाय उसके बाद में लगाते हैं। ठीक, और जिसका भी अर्थ होगा का के की, मतलब ये भी केस ही होगा, मगर कुछ शब्दों में यदि आखिरी में एस है तो, या फिर कुछ ऐसे वर्ड है जिसमें हम आखिरी में एस है और वो एपोस्ट्रोफी एस को हम, जो कॉमा है उसको हम बाद में लगाते हैं। ठीक, आज का पेपर, आज का पेपर तो हम कहेंगे टुडेज पेपर। फिर नेक्स्ट है सम। सम का अर्थ होगा कुछ, जैसे कुछ दोस्त, सम फ्रेंड्स, कुछ पुस्तकें, सम बुक्स, कुछ मदद या थोड़ी मदद, सम हेल्प, थोड़ी शक्कर, सम शुगर। यदि हम कहते हैं एड सम शुगर, थोड़ी शक्कर मिलाओ। नेक्स्ट है सच। सच का अर्थ होगा ऐसा, जैसे कि ऐसी मिस्टेक, सच अ मिस्टेक, ऐसा आदमी, सच अ मैन, ऐसा संयोग, सच अ कोइंसिडेंस। ऐसा बड़ा मुद्दा, सच अ बिग इश्यू। अब है विथ। विथ का अर्थ होगा के साथ, जैसे फादर के साथ या पापा के साथ, तो कहेंगे विथ माय फादर, मतलब मेरे पापा के साथ। जैसे हम सेंटेंस कह सकते हैं, I came with my father, मैं अपने फादर के साथ आया। कोई चीज़ किसी चीज़ की हेल्प से करते हैं तो वहाँ भी हम विथ का यूज़ करते हैं। जैसे हम कहना चाहते हैं कटर से या कटर, वहाँ पे हिंदी अर्थ होगा से, मतलब परंतु आशय होगा कि कटर के साथ या कटर की हेल्प से। कटर के साथ या कटर से, विथ कटर। लेटर के साथ, विथ अ लेटर। तुम्हारे साथ, विथ यू। अब विथ का अर्थ होता है यहाँ पे के साथ, परंतु हम के बिना बोलना चाहते हैं तो हम कहेंगे विदाउट। विथआउट मीन्स के बिना या के बगैर, जैसे बिना टिकट के, विदाउट टिकट। बिना परमिशन के या बिना अनुमति के, विदाउट परमिशन। बिना खाने के, विदाउट फूड। बिना तैयारी के, विदाउट प्रिपरेशन। अब आप लोगों के लिए एक वार्निंग या चेतावनी ये है कि इन वीडियो के आप दोबारा न देखें, बार-बार न देखें, क्योंकि इससे आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे और आप हो सकता है कि आप इंग्लिश सीख जाओ। सो वार्निंग को ध्यान रखें।
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। Thank you.